Welcome back everyone, welcome to civil services study. ये प्रैक्टिस सेट नंबर 271 है UPPCS के लिए प्रैक्टिस सेट सीरीज चल रही है और एडमिट कार्ड जो है आयोग ने जारी कर दिए हैं। चौदह मई को एग्ज़ाम है, तो हर दिन प्रैक्टिस करते रहिएगा। जितने भी टेस्ट अब होंगे उनमें जो भी करंट अफेयर्स होगी वो तीस मार्च या उससे पहले की होगी, तो सारे के सारे सवाल इंपॉर्टेंट है, इग्नोर मत करना किसी को भी। और इस टेस्ट सीरीज़ की Playlist बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर जो भी नया टेस्ट आएगा वहाँ तक पहुँच सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है उसका। तो पहला प्रश्न करंट अफेयर्स का है, किस राज्य के केंद्र शासित प्रदेश ने वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस के बजट में उन्नीस हज़ार करोड़ रुपए के महंगाई राहत पैकेज की घोषणा की है? जम्मू कश्मीर, राजस्थान, उत्तराखंड या उत्तर प्रदेश? इसका आंसर है राजस्थान, ऑप्शन नंबर बी। तो राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस बजट में उन्नीस हज़ार करोड़ रुपए के मुद्रास्फीति राहत राहत पैकेज की घोषणा की और इस पैकेज का उद्देश्य जनता को बढ़ती कीमतों से राहत दिलाना है। और पैकेज में गरीब परिवारों को प्रति माह मुफ्त में जो है भोजन के पैकेट, उज्ज्वला योजना के तहत पाँच सौ रुपये में एलपीजी गैस सिलेंडर और घरेलू उपभोक्ताओं को हर महीने सौ यूनिट तक मुफ्त बिजली जो है शामिल है। ठीक है, दिल्ली सरकार ने कई सालों से 200 यूनिट तक फ्री दी है। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए, निम्नलिखित में से किस शहर ने वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2023 की मेजबानी की? देखिए, वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट जो हो रहा है वो हर साल दुबई में ही हो रहा है और प्रत्येक वर्ष होता है दुबई में, तो इसमें कन्फ्यूज़न की कोई गुंजाइश नहीं होनी चाहिए, तो दुबई का नाम याद रखिएगा। और कब से हो रही है ये? 2013 से हो रही है और तेईस यानी दस साल हो गए होते होते, तो दुबई है इसका आंसर। देखिए, वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2023 जो है दुबई में तेरह फरवरी 2023 से शुरू हुई और वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2023 शेपिंग फ्यूचर गवर्नमेंट्स की थीम के तहत आयोजित की गई। वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट संयुक्त अरब अमीरात के दुबई में आयोजित होने वाला एक वार्षिक कार्यक्रम है, हर साल होता है। वर्ष दो हज़ार तेईस से इसकी शुरुआत हुई थी और इसका जो मुख्यालय है वो दुबई में ही है, संयुक्त अरब अमीरात में। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए, दो स्टेटमेंट वाला है प्रश्न, कौन सा इसमें करेक्ट होगा? केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान के भरतपुर में स्थित एक आर्द्र भूमि और पक्षी अभ्यारण्य है। चिल्का झील और केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में दर्ज हैं। देखिए, दो ही, केवल दो ही राष्ट्रीय उद्यान या अभ्यारण्य जो है मॉन्टेक्स रिकॉर्ड में दर्ज हैं अभी तक। उनमें से एक है केवलादेव, लेकिन चिल्का झील नहीं है उसमें, और दूसरी है लोकटक झील। बाकी पहला वाला करेक्ट है तो करेक्ट ही अपने को बताना है, तो सेकंड वाला इनकरेक्ट है, केवल एक ही करेक्ट है यहाँ पे। तो केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान के भरतपुर में स्थित एक आर्द्रभूमि और पक्षी अभ्यारण्य है और यह यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल और दुनिया के सबसे महत्वपूर्ण पक्षी विहारों में से एक है।
देखिए, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान का और उड़ीसा की चिल्का झील को वर्ष उन्नीस सौ इक्यासी में भारत के पहले रामसर स्थलों के रूप में मान्यता दी गई थी। एक चीज़ तो ये याद रखनी है आपको, और दो चीज़ें ये याद रखनी है, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान और मणिपुर की लोकटक झील, ये दो माउंटेक्स रिकॉर्ड में दर्ज हैं, ये केवल दो, इसके अलावा और कोई नहीं है, इसलिए सेकंड स्टेटमेंट गलत है। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। Brigadier B D Mishra, brigadier B D Mishra को किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के राज्यपाल या उपराज्यपाल के रूप में नियुक्त किया गया है, जो कि सेवानिवृत्त हैं ये? ठीक है, सेवानिवृत्त ब्रिगेडियर बी डी मिश्रा को गवर्नर या उपराज्यपाल बनाया गया लद्दाख का। ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। ठीक है, और लद्दाख के दूसरे उपराज्यपाल हैं ये, लद्दाख के दूसरे उपराज्यपाल के रूप में बी डी मिश्रा को जो है नियुक्त किया गया है और उन्होंने पूर्व आईएएस अधिकारी राधा कृष्ण माथुर की जगह ली है। इससे पहले गवर्नर कौन था, उपराज्यपाल कौन था लद्दाख का? राधा कृष्ण माथुर। और वर्ष 2019 में लद्दाख के केंद्र शासित प्रदेश बनने के बाद 27 महीनों तक ये जो राधा कृष्ण माथुर उपराज्यपाल रहे लद्दाख के। और राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने बारह फरवरी दो हज़ार तेईस को राधा कृष्ण माथुर का इस्तीफा स्वीकार करके बी डी मिश्रा को लद्दाख का उपराज्यपाल नियुक्त किया। ये नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके आप फुल टेस्ट सीरीज प्राप्त कर सकते हैं UPPCS की, जो फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट के साथ वर्तमान में चल रही है लास्ट के बारह से तेरह दिन के लिए। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। अरुणाचल प्रदेश का गठन किस संविधान संशोधन के तहत किया गया था? पचपन, इक्यावन, चौवन, बावन। और कब हुआ था? उन्नीस सौ सतासी में, ये सन याद रखिएगा। पचपनवा संविधान संशोधन है, ऑप्शन नंबर ए। तो क्यों पूछा गया प्रश्न? हाल ही में भारत के प्रधानमंत्री ने अरुणाचल प्रदेश के सैंतीसवें स्थापना दिवस पर वहां के लोगों को अपनी शुभकामनाएं दी और वर्ष उन्नीस सौ छियासी में भारतीय संविधान में पचपनवा संशोधन किया गया, उसके माध्यम से 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी को भारतीय संघ का चौबीसवां राज्य बना अरुणाचल प्रदेश। तो 20 फरवरी को बनाया गया इसका स्थापना दिवस, ठीक है, उन्नीस सौ सतासी ये सन याद रखनी है आपको, चौबीसवां राज्य है। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर अजय, निम्नलिखित में से कौन सा भारत के मत्स्य क्षेत्र संबंधी पहल के रूप में शामिल है? कौन सी मत्स्य क्षेत्र संबंधी पहल है इनमें? पाक खाड़ी योजना, प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना, मत्स्य और एक्वाकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड। देखिए पहला तो होगा ही होगा, ठीक है, उसके नाम से पता चल रहा है, प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना भारत में मत्स्य क्षेत्र संबंधी पहल है और मत्स्य पालन और एक्वाकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड ये भी है, तो एक और तीन हो गया। लेकिन बी भी है, मतलब दूसरा भी है, पाक खाड़ी योजना भी है, तो वन टू थ्री डी वाला ऑप्शन हो जाएगा। देखिए भारत में मत्स्य क्षेत्र से संबंधित जो पहले हैं वो हैं पाक खाड़ी योजना, प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना और मत्स्य पालन, मत्स्य पालन और एक्वाकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड।
क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। प्रकाश प्रदूषण के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट सही है? प्रकाश प्रदूषण कृत्रिम प्रकाश का अत्यधिक उपयोग है और प्राकृतिक अंधकार को भंग करता है ये, और यह खगोलीय पिंडों की दृश्य क्षमता को प्रभावित करता है। कौन सा इसमें करेक्ट है? ठीक है, प्रकाश प्रदूषण जो प्राकृतिक अंधकार होता है, जैसे रात में प्राकृतिक अंधकार है, ठीक है, और इलेक्ट्रिसिटी के माध्यम से फ्लोरोसेंट या एलईडी को जलाना क्या हो गया? प्राकृतिक अंधकार भंग हो गया। तो करेक्ट है बिल्कुल, ये तीनों के तीनों स्टेटमेंट डी है इसका आंसर। तो प्रकाश प्रदूषण कृत्रिम प्रकाश का अत्यधिक उपयोग है जो रात्रि में आकाश को प्रकाशित करता है और प्राकृतिक अंधकार को भंग करता है। यह खगोलीय पिंडों की दृश्य क्षमता को प्रभावित करता है और वन्य जीव और पारिस्थितिक तंत्र में यह हस्तक्षेप करता है। कृत्रिम प्रकाश जो है पशुओं और पक्षियों और कीड़े कीड़ों के प्राकृतिक व्यवहार और प्रवासन प्रारूप में हस्तक्षेप कर सकता है। स्वास्थ्य संबंधी समस्याएँ जैसे रात्रि में कृत्रिम प्रकाश के संपर्क में आने से मानव की जो प्राकृतिक लय है वो बाधित हो सकती है। ठीक है, नींद न आना जैसे कि थकान होना और अन्य स्वास्थ्य संबंधी समस्याएँ सब। आर्थिक लागत, प्राकृतिक प्रकाश सॉरी प्रकाश प्रदूषण से ऊर्जा की बर्बादी होती है, जिससे विद्युत लागत अधिक आती है और अनावश्यक कार्बन उत्सर्जन होता है। रेबीज से रिलेटेड दो स्टेटमेंट है यहाँ पर, कौन सा इसमें करेक्ट होगा? देखिए, रेबीज एक वैक्सीन रोकथाम योग्य जोनोटिक जीवाणु जनित बीमारी है और विश्व में रेबीज से होने वाले कुल मौतों में नब्बे प्रतिशत मौतें भारत से संबंधित हैं। क्यों? सारे पागल कुत्ते बिल्ली बंदर भारत में रहते हैं क्या? गलत स्टेटमेंट। विश्व का केवल छत्तीस प्रतिशत है, नब्बे प्रतिशत तो बहुत ज़्यादा हो गया। एलिमिनेट कर दीजिए दूसरा। और रेबीज एक वैक्सीन रोकथाम योग्य इतना करेक्ट है, जोनोटिक भी सही है, लेकिन विषाणु जनित बीमारी है ये, जीवाणु जनित नहीं है। तो दोनों के दोनों इनकरेक्ट हैं, डी है इसका आंसर। देखिए, रेबीज एक वैक्सीन रोकथाम योग्य जोनोटिक विषाणु जनित बीमारी है, ना कि जीवाणु जनित। और यह है राइबोन्यूक्लिक एसिड यानी आरएनए वायरस के कारण होता है, जो पागल जानवर जो कि कुत्ता बिल्ली बंदर तीनों में से कोई भी हो सकता है, उनकी लार में मौजूद होता है। और यह एक संक्रमित पशु के काटने से, मतलब इन तीनों के अनिवार्य रूप से फैलता है, जिससे घाव में लार और वायरस का निक्षेपण होता है। नैदानिक लक्षण प्रकट होने के बाद रेबीज लगभग सौ प्रतिशत घातक है। ठीक है, कार्डियो श्वसन विफलता के कारण चार दिनों से दो हफ्तों के भीतर मृत्यु भी हो सकती है। निन्यानवे प्रतिशत मामलों में घरेलू कुत्ते जो हैं मानव में रेबीज वायरस के संचरण के लिए जिम्मेदार होते हैं। और रेबीज को पालतू जानवरों का टीकाकरण करके वन्य जीवन से दूर रहकर और लक्षणों के शुरू होने से पहले संभावित जोखिम को चिकित्सा देखभाल प्राप्त करके रोका जा सकता है।
भारत में जो रेबीज़ है एक स्थानिक है और विश्व में रेबीज़ से होने वाली कुल मौतों में छत्तीस प्रतिशत न कि नब्बे प्रतिशत मौतें भारत से संबंधित है। तो दोनों के दोनों इनकरेक्ट हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। हाल ही में स्वर्ण पदक जीता है किसने? निखत जरीन ने। आपको बताना है कि निखत जरीन और एक और है इनकी सहायक लवलीना, निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है ये? अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2023 में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता दोनों ने। मुक्केबाजी से संबंधित है निखत जरीन। देखिए हाल ही में निखत जरीन ने और लवलीना बोरगोहेन ने महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2023 में भारत के लिए दो स्वर्ण पदक जीते हैं। एक लवलीना ने जीता, एक निखत जरीन ने। निखत जरीन का तो दूसरा है ये और लवलीना का पहला है। और महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप का आयोजन अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ ने किया था। मॉडर्न हिस्ट्री का सवाल है, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन के संस्थापक कौन थे? इंपॉर्टेंट है प्रश्न और बहुत कंफ्यूजन होता है भगत सिंह में और चंद्रशेखर आज़ाद में। इसका answer option number C, Chandrashekhar Azad. देखिए वर्ष 1928 में चंद्रशेखर आज़ाद के नेतृत्व में दिल्ली के फिरोज शाह कोटला मैदान में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना की गई। इसका उद्देश्य भारत में एक समाजवादी गणतंत्रवादी राज्य की स्थापना करना था। इंपॉर्टेंट प्रश्न क्वेश्चन नंबर 11, पाकिस्तान की मांग को लेकर मुस्लिम लीग ने किस तिथि को प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस मनाया था, यानी डायरेक्ट एक्शन डे? ये मनाया था 1946 में, 16 अगस्त 1946 को। ठीक है, याद करने का तरीका, जिस साल भारत आज़ाद हुआ उससे एक वर्ष पहले और जिस दिन आज़ाद हुआ उसके एक दिन बाद में। तो 12 अगस्त 1946 को वायसराय ने जवाहरलाल नेहरू को अंतरिम सरकार बनाने के लिए आमंत्रित किया। इसके विरोध में मुस्लिम लीग ने 16 अगस्त 1946 को प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस मनाया, यानी डायरेक्ट एक्शन डे। इसके आधार पर संपूर्ण भारत में भीषण सांप्रदायिक दंगे हुए और बड़ी संख्या में लोग मारे गए। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने 16 अगस्त को भारतीय इतिहास का काला दिवस कहा। क्वेश्चन नंबर 12 पर आ जाइए। दिसंबर 1928 में अखिल भारतीय समाजवादी युवा आंदोलन का गठन हुआ, इसके अध्यक्ष कौन थे? मॉडर्न हिस्ट्री का सवाल है, ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर है, राम मनोहर लोहिया थे। देखिए दिसंबर 1928 में अखिल भारतीय समाजवादी युवा आंदोलन का गठन हुआ, इसके अध्यक्ष राम मनोहर लोहिया थे। क्वेश्चन नंबर 13 पर आ जाइए। करंट अफेयर्स का प्रश्न है, अर्थ आवर पृथ्वी के प्रति हमारी प्रतिबद्धता के प्रतीक के रूप में निम्नलिखित में से कब आयोजित किया जाता है?
देखिए, यह आयोजित किया जाता है मार्च में, मार्च महीने के आखिरी शनिवार को। तो अर्थ आवर एक विश्वव्यापी आंदोलन है जो व्यक्ति और समुदाय और व्यवसायों को एक घंटे के लिए गैर आवश्यक जो विद्युत लाइट है उसको बंद करना होता है, ठीक है, उसको प्रोत्साहित करने के लिए आयोजित करता है। और यह पृथ्वी ग्रह के प्रति हमारी प्रतिबद्धता के प्रतीक के रूप में मार्च महीने के आखिरी शनिवार को आयोजित किया जाता है। और अर्थ आवर जो है वो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ की वार्षिक पहल है, World Wild Life Fund for Nature की, जिसकी शुरुआत हुई थी वर्ष 2007 में। करना क्या है, 180 देशों से अधिक जो देश हैं उनके लोगों के जो लोग हैं वहाँ के अपने स्थानीय समय के अनुसार साढ़े आठ बजे से साढ़े नौ बजे तक लाइट बंद करेंगे, ठीक है। इससे होगा क्या, पर्यावरण संरक्षण के लिए एक प्रतीकात्मक आह्वान में ऊर्जा बचाने हेतु आवश्यक प्रकाश व्यवस्था के उपयोग से परहेज किया जाएगा। थीम क्या है इसकी, इन्वेस्ट इन आवर प्लेनेट, हमारे ग्रह में निवेश। बिम्स्टेक का सचिवालय कहाँ पर है, क्वेश्चन नंबर 14 है, ढाका में। देखिए, बिम्स्टेक एक बहुपक्षीय संगठन है, क्षेत्रीय बहुपक्षीय संगठन है। इसके सात सदस्यों में से जो पांच हैं वो दक्षिण एशिया से हैं। कौन-कौन? बांग्लादेश, भूटान, भारत, नेपाल और श्रीलंका, ठीक है। और दो जो हैं वो हैं दक्षिण पूर्व एशिया से, थाईलैंड और म्यांमार, और इसका सचिवालय है बांग्लादेश के ढाका में। क्वेश्चन नंबर 15 पर आ जाइए, जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल की स्थापना कब की गई थी? 1988, 1988 में की गई। देखिए, जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल जलवायु परिवर्तन से संबंधित विज्ञान के आकलन के लिए संयुक्त राष्ट्र की संस्था है। यह 1988 में विश्व मौसम विज्ञान संगठन और संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम द्वारा नीति निर्माताओं को जलवायु परिवर्तन के वैज्ञानिक आधार, इनके प्रभावों एवं भविष्य के जोखिम तथा अनुकूलन व शमन के विकल्पों के नियमित आकलन हेतु स्थापित किया गया था। क्वेश्चन नंबर 16 पर अजय, इंटरनेशनल फॉरेस्ट डे अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस कब मनाया जाता है? 21 मार्च को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर डी है इसका आंसर। देखिए, मानवता और पृथ्वी के अस्तित्व हेतु वनों एवं पेड़ों के महत्व के विषय में जागरूकता बढ़ाने के लिए प्रत्येक वर्ष 21 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस मनाया जाता है। इसे वन विश्व वन दिवस के रूप में भी जाना जाता है। और वर्ष 2023 की थीम क्या है? वन और स्वास्थ्य, यानी फॉरेस्ट और हेल्थ। क्वेश्चन नंबर 17 पर आ जाइए, खाद्य और कृषि संगठन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। खाद्य और कृषि संगठन की स्थापना 1945 में संयुक्त राष्ट्र संघ के तहत की गई और यह संयुक्त राष्ट्र की एक विशेष एजेंसी है और प्रत्येक वर्ष 16 अक्टूबर को विश्व खाद्य दिवस मनाया जाता है।
ये दोनों के दोनों करेक्ट हैं, सी है इसका आंसर। तो खाद्य और कृषि संगठन की स्थापना वर्ष 1945 में संयुक्त राष्ट्र संघ के तहत की गई और यह संयुक्त राष्ट्र की एक विशेष एजेंसी है। प्रत्येक वर्ष 16 अक्टूबर को विश्व खाद्य दिवस मनाया जाता है और यह दिवस एफएओ की स्थापना की वर्षगांठ की याद में मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 18 पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस तिथि को गांधी जी ने दांडी मार्च या दांडी सत्याग्रह शुरू किया था? एग्जैक्ट डेट के साथ याद रखिएगा ऐसे प्रश्नों को। इसका उत्तर है मॉडर्न हिस्ट्री का प्रश्न ये 12 मार्च 1930 को। तो दांडी मार्च, जिसे नमक मार्च या सॉल्ट मार्च या दांडी सत्याग्रह के नाम से भी जाना जाता है, मोहनदास करमचंद गांधी के नेतृत्व में किया गया एक अहिंसक सविनय अवज्ञा आंदोलन था और इसे 12 मार्च 1930 से 6 अप्रैल 1930 तक नमक पर ब्रिटिश एकाधिकार खिलाफ कर प्रतिरोध और अहिंसक विरोध के प्रत्यक्ष कार्रवाई अभियान के रूप में चलाया गया। और गांधी जी ने 12 मार्च को साबरमती से अरब सागर तक 78 अनुयायियों के साथ 241 मील की यात्रा की और इस यात्रा का उद्देश्य गांधी और उनके समर्थकों द्वारा समुद्र के जल से नमक बनाकर ब्रिटिश नीति का उल्लंघन करना था। ये भी पूछा जाता है, प्रश्न पूछा भी गया यूपीएससी ने किया, क्या करना था, इसका क्या उद्देश्य था, ठीक है, ब्रिटिश नीति का उल्लंघन करना था। क्वेश्चन नंबर 19 पर आ जाइए। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान रोलेट एक्ट ने किस कारण से सार्वजनिक रोष उत्पन्न किया? इसने धर्म की स्वतंत्रता को कम किया रोलेट एक्ट ने, इसने भारतीय पारंपरिक शिक्षा को दबा दिया, इसने ट्रेड यूनियन गतिविधियों पर अंकुश लगाया, या इसने सरकार को बिना मुकदमे के लोगों को कैद करने के लिए अधिकृत किया। रोलेट एक्ट, जिसे काला कानून कहा गया, बिना अपील, बिना वकील और बिना दलील का, क्योंकि इसने बिना मुकदमे के लोगों को कैद करने के लिए अधिकृत किया, तो सी है इसका आंसर। देखिए, रोलेट समिति, जिसे सेडिशन या राजद्रोह समिति के रूप में भी जाना जाता है, को वर्ष 1917 में ब्रिटिश भारत सरकार द्वारा नियुक्त किया गया, जिसके अध्यक्ष कौन थे? अंग्रेजी न्यायाधीश सिडनी रोलेट। ठीक है, तीन प्रश्न बन गए। अध्यक्ष कौन थे? सिडनी रोलेट। और जो समिति बनाई गई उसका नाम क्या है? सेडिशन समिति। कब बनाई गई? 1917 में। वर्ष 1919 का अराजक और क्रांतिकारी अपराध अधिनियम यानी रोलेट एक्ट या ब्लैक एक्ट या काला कानून के नाम से जाना जाता है और राजद्रोह समिति की सिफारिशों पर आधारित था ये। देखिए, इस अधिनियम ने सरकार को, कौन सी सरकार? ब्रिटिश सरकार को आतंकवाद के संदेह वाले किसी भी व्यक्ति पर बिना मुकदमे, बिना किसी मुकदमे के अधिकतम दो वर्ष की कैद की अनुमति दी, जिस कारण से सार्वजनिक रोष जो है उत्पन्न हुआ। और इस अन्यायपूर्ण कानून के जवाब में गांधी ने रोलेट एक्ट के खिलाफ देशव्यापी विरोध का आह्वान किया और 16 अप्रैल 1919 को एक हड़ताल भी शुरू की गई थी।
6 अप्रैल 1919 को। बीसवां प्रश्न, अंतिम प्रश्न है, जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच करने के लिए जो समिति बनी थी उसके अध्यक्ष कौन थे? Ramsay MacDonald, Lord William Hunter, Clement Attlee या सिडनी रोलेट? देखिए इसका answer option number C, Lord William Hunter. तो तेरह अप्रैल 1919 का जलियांवाला बाग हत्याकांड क्या हुआ था इसमें? शांतिपूर्ण बैठक कर रहे थे लोग और ब्रिगेडियर जनरल रेगिनाल्ड डायर ने गोली चलाने का आदेश दे दिया, जिसमें हजारों निहत्थे लोग मारे गए, जिनमें पुरुष भी शामिल थे, महिला भी शामिल थे और बच्चे भी शामिल थे। चौदह अक्टूबर 1919 को भारत सरकार ने डिसऑर्डर इंक्वायरी कमेटी के गठन की घोषणा की। यह कमेटी लॉर्ड विलियम हंटर की अध्यक्षता के चलते उनके नाम हंटर कमीशन के नाम से जानी जाती है और इसमें भारतीय सदस्य भी शामिल थे। देखिए इस समिति का जो फैसला आया वो मार्च 1920 में आया। मार्च 1920 में प्रस्तुत अंतिम रिपोर्ट में समिति ने सर्वसम्मति से डायर के कृत्यों की निंदा की और उसे अपने पद से इस्तीफा देने का निर्देश दिया। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपनी गैर आधिकारिक समिति नियुक्त की, जिसमें Motilal Nehru, C R Das, Abbas Tyabji, M R Jayakar और गांधी को शामिल किया गया था। इस चीज़ को याद रखिएगा, ठीक है। एक तो ऑफिशियल कमेटी बनाई अंग्रेज़ों ने, ठीक है, डिसऑर्डर इंक्वायरी कमेटी, और भारतीय भी उसमें शामिल थे। और इसकी अध्यक्षता किसने की थी? लॉर्ड विलियम हंटर ने। और इसको जो है डिसऑर्डर डिसऑर्डर इंक्वायरी कमेटी के स्थान पर हंटर कमीशन के नाम से ही जाना जाने लगा। और इसके विपरीत जो भारतीय थे वो भी अपनी गैर आधिकारिक उन्होंने समिति बनाई थी, तो उस उसमें जो लोग शामिल थे Motilal Nehru, C R Das, Abbas Tyabji, M R Jayakar और गांधी इसमें शामिल थे। तो इस चीज़ को याद रखिएगा, ये भी प्रश्न बना एक बार। तो ट्वेंटी प्रश्न थे ये, इनकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा एक से दो बार, हर दिन प्रैक्टिस करते रहिए। ये नंबर है, इस पर ये नंबर है और ये चैनल है, आप सब्सक्राइब कर सकते हो इसको।